प्लास्टिक बोतल से बनाए नया और अनोखा प्लान्टर हलो दोस्तों मैं हूँ नरेंदर दिल्ली इंडिया से और आप देख रहे हैं मेरा चैनल क्राफ्ट पॉकेट दो लिटर वाली चार प्लास्टिक बोतली कठी करें इन्हें साफ कर बीच से काट ले दो बोतल के कैप वाले हिसे को काट कर अलग कर दे कैप के साथ वाले बोतल इसमें इंसर्ट करें यह एमसील है इसमें से दो क्ले निकलते हैं दुनों को मिलाकर एक ब्लैक कलर का क्ले बन जाता है फ्यूचर का पता नहीं पर अभी यह दस रुपे का मिल जाता है एमसील कले से कॉइल बना कर कटे हुए बोतल के किनारे लगाएं दूसरी कैप वाली बोतल इंसर्ट कर दोनों को फिक्स करें दो घंटे तक ड्राई होने दे दोस्तों यह वाल पुट्टी है किसी भी हार्डवेर की दुकान पर आसानी से मिल जाता है आज की डेट में यह 400 रुपे का 20 केजी मिल जाता है वाल पुट्टी में केवल पानी मिला कर बहुती बढ़िया और सॉफ्ट डो तयार कर सकते हैं डो बनाने का लिंक डिस्क्रिप्शन में एवलेबल है क्राफ्ट शुरू करने से पहले किर्प्या डिस्क्रिप्शन जरूर पढ़े यह डो ज्यादा से ज्यादा चार गंटे तक चलता है इसलिए हम जरूरत के हिसाब से बनाते हैं वॉल पूटी पाउडर में थोड़ा पानी और फेविकॉल मिलाकर एक घोल बना ले डो से थोड़ा थिक कोईल बनाए डॉट डॉट करके वॉल पूटी का घोल लगाए कोईल को जोईंट पे अच्छे से फिक्स करें और ड्राइ होने दे डो से ना मोटा ना पतला शीट बनाए शीट की लंबाई इतनी रखे जितना आप समभाल पाए बोतल पे डॉट डॉट करके वॉल पूटी का घोल लगाकर शीट को जिपका ले फाल्तु के हिसे को हटाते जाएं जोईंट को पुराने नाइफ या उंगलियों से स्मूथ करें दोनों सेट्स पे नीचे लेयरिंग कर इन्हें ड्राइ होने दें ड्राइ होने के बाद इसी तरीके से पूरे बोतल को कवर करें फिर से ड्राइ होने दें क्राफ्ट के साइज को ध्यान में रखते हुए यानि कान का शेप बनाए निचले सिर्य पे स्ट्रॉ या ब्रश के पिछले हिसे से छेत करें ड्राइ होने दें ड्राइ की साहता से चेरे को थोड़ा गोल शेप दें फिर से ड्राइ होने दें ड्राइ क्राफ्ट पे चेरे का रफ स्केज करें अब स्टेप बाई स्टेप चेरे की डिटेलिंग कर सकते हैं साधारन से ब्रश का पिछला हिस्सा उंगलियों की साहता से डिटेलिंग कर सकते हैं महेंगे टूल की जरूरत नहीं मैं तो ज्यादा तर पुराना नाइफ, नेल कटर, पुराना ब्रश यही इस्तमाल करता हूं आप चाहे तो कले टूल का इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो कई सारे लोगों ने मेरा वीडियो कॉपी करके सीधा अपने चैनल पे डाल दिया है यह बिल्कुल उचित नहीं है और आपका जो चैनल है उस पे स्ट्राइक भी आ सकता है और आपका चैनल कभी मोनोटाइज नहीं होगा प्रोटोकॉल का ध्यान रखे यूटूब हमें सब बता देता है ऐसे चैनल फ्यूचर में कभी भी बंद हो सकते हैं क्राफ्ट ड्राइ हो गया है 320 नमर के रेगमाल यानी सैंड पेपर से इसे स्मूथ करें डस्ट को डस्ट बिन में डाल दें आई पे पतली लेयर करें नेल कटर या नाइप से डिटेलिंग करें नीचे वाली लाई चम्मच के पिछले हिस्से से किया है आपको जैसे कमफर्ट फील हो वैसे बना ले पुतली के नीचे गोल शेप ब्रश के पिछले हिस्से से बना ले इसके साथ ही आई ब्रो की डिटेलिंग कर ले मेल वाले क्राप्त में मूँच बनाए कान को डो की सहता से चिपका ले ड्राई होने दे पतले कोईल बना कर बाकी की डिटेलिंग करें आप अपना मनपसंद पैटर्न भी बना सकते हैं गलती से क्राफ्ट कहीं से तूट जाए तो उस हिसे को दुबारा बना कर फिनिश करें ड्राई होने दे चेहरे की बाकी डिटेलिंग कंप्लीट करें क्राफ्ट की डिटेलिंग आप घर में उपलब्द किसी भी सामान से कर सकते हैं जैसे पैन का अगला हिस्सा जो टूटा हुआ है बेकार है या फिर पुराना नेलकटर पुराना नाइफ जो भी उपलब्दो उसी से कर सकते हैं क्रियेटिविटी की कोई सीमा नहीं होती बस आपको सोचने की ज़रूरत है क्राफ्ट ड्राइ हो गया है कलर की शिरुवात करते हैं वॉल्पुटी क्राफ्ट पे हमेशा एक्रेलिक कलर यूज करें एक कोट ड्राइ होने दे फिर दुबारा कोट करें ब्लैक कलर ड्राइ होने के बाद स्पॉंज पे कोई भी मेटालिक कलर लगाकर कोट करें क्राफ्ट पे आप अपना मनपसंद कलर कॉंबिनेशन भी रख सकते हैं यहां जितने भी कलर इस्तमाल किये गये हैं उन सभी के नाम और नमबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है यह कट मिरर है जहां जरूरत हो वहां फेविकोल की सहता से चिपका ले सस्ते वाले लोकल जुमके इन्हें कान में लगा दे प्लास्टिक के गमले में पहले से प्लांट किये गये गमले रख सकते हैं पर आर्टिफिशल प्लांट सबसे अच्छा रहेगा तो दोस्तों प्लास्टिक बुतल से बना अनोखा, सस्ता एंटिक प्लांटर आपके घर की शुभा बढ़ाने के लिए बिल्कुल तयार है मन के स्वास्त के लिए आर्टेन क्राफ्ट कर लिया अपने तन के स्वास्त के लिए आदे घंटे ग्रीन में वॉक करें साथी सस्ते और मौसमी फलो का सेवन करें बजट वाले क्राफ्ट के साथ अपने बजट के अनुसार अपने हेल्थ का भी ध्यान रखें बॉल्पूटी क्राफ्ट का मन तो है पर बना नहीं पाते तो यह ऑनलाइन क्लास आप ट्राई कर सकते हैं ज्यादा जनकारी के लिए आप मुझे वाट्सप पे मैसेज करें इस तरह के बजट वाले बहुत सारे क्राफ्ट वीडियो अभी आने बाकी हैं कोई भी क्राफ्ट वीडियो आपसे छूट न जाए इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथी एक बेल आइकन है उसे भी दवा दें ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहें आपका किम्ती समय देनी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप देख रहते मेरा चैनल क्रांप पोकेट